Hello everyone, welcome to ias point. आज हम यहाँ पे बात करने वाले हैं प्रांतीय दल के बारे में, और इससे पहले हम किस में बात कर रहे थे, राष्ट्रीय दल में। तो राष्ट्रीय दल में जो बात कर रहे थे हम, वहाँ पे हमने कुछ पार्टियों के बारे में बात की थी जिन्हें राष्ट्रीय मान्यता मिली। उन्हें राष्ट्रीय हम दल या पार्टी क्यों कहते हैं, क्योंकि उन्हें राष्ट्रीयता की मान्यता मिली हुई है। हमने पढ़ा ना कि हमारे यहाँ बहुत सारी यानी बहुदलीय व्यवस्था इंडिया में चलती है, राइट। तो इंडिया में जब बहुदलीय व्यवस्था चलती है तो यहाँ पे बहुत सारे दल हैं, लेकिन कुछ ही ऐसे दल हैं जिन्हें राष्ट्रीय मान्यता मिली हुई है, कुछ दल हैं जो प्रांतीय दल है, कुछ स्थानीय दल है। तो हमने राष्ट्रीय दल की अभी तक में बात की, और राष्ट्रीय दल की यदि बात करें तो मैंने आपको ये उसके बारे में सारी चीज़ें लिखवा भी दी है जो भी इम्पोर्टेंट थी उसमें से, क्योंकि सारी किताब हमें नहीं छापनी होती, कुछ ही चीज़ें हमारे लिए इम्पोर्टेंट होती हैं, ठीक है। सो वहाँ पे आज आप लोगों के लिए ये होमवर्क भी बनता है कि आप लोग यदि डेली यानी रेगुलर देख रहे होंगे वीडियोज या सुन रहे होंगे तो अब बिल्कुल इजीली आप आंसर दे देंगे जो मैं पूछने वाली हूँ। तो आपको बताना है कि अभी तक हमारी कितनी राष्ट्रीय मान्यताओं वाली पार्टियाँ हैं या दल हैं और उनका फॉर्मेशन या गठन कब हुआ था, बस इतना बताना है। हालांकि हम उनके सारी डिटेल समझ चुके हैं, लेकिन कमेंट बॉक्स में उनके सारी जितनी भी राष्ट्रीय पार्टियां हैं उनके नेम, देन उनका फॉर्मेशन जब भी हुआ, जो भी सन है तो उनका डेट बताना है, ठीक है। अब हम यहाँ पे बात करेंगे प्रांतीय दल के बारे में, बहुत अच्छे तरीके से अभी इसमें चर्चा करेंगे कि कैसे क्या होता है। सो, इसमें यदि बात करते हैं तो क्या होता है कि इन छह पार्टियों के अलावा अन्य सभी प्रमुख दलों को चुनाव आयोग ने प्रांतीय दल के रूप में मान्यता दी। अब यहाँ पे क्या लिखा हुआ है कि इन छह पार्टियां यानी कि ऊपर की छह पार्टियां जो कि हमने बात की, हमने ऊपर जो राष्ट्रीय पार्टियों की बात की है जो आज आपको बताना है जिनके ने, वो कितनी थी, छह पार्टियां हैं। यानी कि छह पार्टियां के अलावा अन्य सभी जो प्रमुख दल हैं तो दलों को चुनाव आयोग ने यानी कि इलेक्शन कमीशन, इसका चुनाव आयोग के बारे में आप लोग सारी जानकारी इकट्ठा कर लीजिए, कहीं पे लिख लीजिए, ये काफ़ी इम्पोर्टेंट है, ठीक है। और ये आपको पता है कॉन्स्टिट्यूशन बॉडी है, सो इसका आर्टिकल भी होगा ही, तो आर्टिकल प्लस इसका काम क्या क्या है, हालांकि हम लोग इसके बारे में भी चर्चा कर चुके हैं कि इसके पास पावर कितनी है, लेकिन आप लोग जो भी अभी न्यू हो, ना लिखे हो, वो लोग आप लोग इसके बारे में थोड़ा सा सर्च करके और उसको पूरी क्लियरिटी से लिख लीजिए, क्योंकि ये बहुत इम्पोर्टेंट कमीशन है, राइट। अब यहाँ पे बात करते हैं कि चुनाव आयोग ने प्रांतीय दल के रूप में मान्यता दी, यानी कि राष्ट्रीय दल के अलावा फिर कौन से आते हैं जो बची कुची पार्टी है उन्हें प्रांतीय दल के रूप में मान्यता इलेक्शन कमीशन देता है। और जो चुनाव चिन्ह होते हैं, जो मान्यताएं मिलती हैं इन दलों को या इन पार्टियों को, तो इलेक्शन कमीशन के द्वारा ही मिलती हैं, ना तो इन्हें संसद दे सकती है, ना तो इन्हें राज्यसभा लोकसभा में कोई भी मान्यता मिल सकती है, ना सुप्रीम कोर्ट दे सकता है। यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ दे सकता है ये सारे इलेक्शन के बारे में जो भी जितना भी मैटर है इलेक्शन कमीशन ही देखता है। सो अब यहाँ पे बात करें कि क्या होता है कि आमतौर पर इन्हें क्षेत्रीय दल कहा जाता है, पर यह जरूरी नहीं है कि अपनी विचारधारा या नजरिए में ये पार्टियां क्षेत्रीय ही हों। यानी कि आम बोलचाल की भाषा में हम कह देते हैं ना कि इन्हें क्या, यदि हमने बोला कि प्रांतीय एक काफ़ी ट्रेडिशनल वर्ड हो जाता है, तो हमने कह दिया यार ये तो मतलब कि यदि बात करें क्षेत्रीय दल है, जिस भी क्षेत्र से है, हमने कह दिया कि ये क्षेत्रीय दल है। तो यहाँ पे बताया गया कि बस एक, क्योंकि हम लोग क्या होते हैं सीधे सीधे नाम लेना ना बहुत डिफिकल्ट लगता है, प्रांतीय दल तो कौन कहेगा इतना बड़ा, तो सीधे कह दो क्षेत्रीय दल है, जिस क्षेत्र का है उसी का है। तो इसमें कहा गया, लेकिन मतलब ये नहीं निकलता कि हमारा क्षेत्र से कोई मतलब एक और किस कहीं और से संबंध नहीं, एक पर्टिकुलर क्षेत्र से ही आते हैं, वो पूरे प्रांत को ही क्या करेंगे कि मतलब उसमें ऐसा दिखेगा कि हाँ पूरे प्रांत की बात की जा रही है। क्षेत्र का मतलब सिर्फ इतना नहीं समझना कि किसी भौगोलिक विशेष क्षेत्र की हम बात कर रहे हैं, राइट। और उसके बाद क्या होता है कि इनमें से कुछ अखिल भारतीय दल हैं। अब इनमें से भी कुछ क्या है, अखिल भारतीय दल हैं, पर उन्हें कुछ प्रांतों में ही सफलता मिल पाई है। समाजवादी पार्टी और समता पार्टी और राष्ट्रीय जनता दल का राष्ट्रीय स्तर पर राजनीतिक संगठन है और इनकी कई राज्यों में इकाइयां हैं। वाजू जनता सॉरी बीजू जनता दल, सिक्किम लोकतांत्रिक मोर्चा और मिजो नेशनल फ्रंट जैसी पार्टियां अपनी क्षेत्रीय पहचान को लेकर सचेत हैं। यानी कि ये जो पार्टियां अभी हमने मैप में देखा था, इन सारी पार्टियों के बारे में, जो बीजू जनता दल है, सिक्किम लोकतांत्रिक मोर्चा है, और यदि हम बात करें मिजो नेशनल फ्रंट पार्टियां, ठीक है, यहाँ मैप जो बना हुआ था इसमें हमने चर्चा की थी कि इसके आगे ऐसा यहाँ पे जो ये मैप है इसमें हमने देखा था कि कैसे कैसे क्या क्या है, कहाँ नागालैंड में क्या है, सिक्किम में क्या है, जो सिक्किम डेमोक्रेटिक है। आ, मैंने आपको बोला भी था कि आप लोग इसको कर लीजिएगा। ये जो मिजो नेशनल, ये यहाँ पे लिखा हुआ ना मिजो नेशनल, आ, तो ये हमारा ये सारी क्षेत्रीय पार्टियों के बारे में बात की जा रही है, ठीक है। मिजोरम पीपल्स कांग्रेस, तो ये क्या है हमारे कॉन्फ्रेंस है, ठीक है। तो हमारे ये क्षेत्रीय दल है जितने भी यहाँ पे लिखे हुए हैं पूरे मैप में आपको जो भी ये दिख रहे हैं, ये हमारी कौन सी पार्टियां हैं, क्षेत्रीय पार्टी। इसीलिए तो आप देखिए ना, एक मतलब स्टेट में अब जो राष्ट्रीय पार्टियां होंगी तो सीधे नाम से जो नेशनल पार्टियां वहाँ पे हम किसी ऐसा नहीं कह सकते कि ये एमपी के लिए, यूपी के लिए, हाँ उनकी कुछ विशेष, यानी जैसे हमने उत्तर भारत के कुछ राज्य लिए तो उसमें कुछ राज्य, एक पर्टिकुलर स्टेट नहीं था कि हमने कहा कि बहुजन समाज पार्टी यूपी में है, लेकिन हमने पढ़ा कि एमपी, झारखंड, छत्तीसगढ़ में भी ये है, तो वहाँ पे राष्ट्र में कई सारे उसके प्रांत आ रहे हैं। लेकिन जो क्षेत्रीय पार्टियां हुई उनमें क्या हुआ कि एक जैसे स्टेट में है, आप देख रहे हैं कि ये महाराष्ट्र की कुछ पार्टियां हो गई, ये शिवसेना महाराष्ट्र की भी है, शिवसेना की सरकार भी चल रही है हाल फिलहाल में। तो यहाँ से आप लोग क्या कर सकते हैं, पूरा अच्छे तरीके से, बेहतर तरीके से आप लोग अपनी समझ को बना सकते हैं। और मैप के थ्रू ये थोड़ा सा अगर जो कल नहीं किए होंगे उनको आज ये करना है, पूरे मैप में मैंने कहा था आपको रटना नहीं है, लेकिन एक बार पढ़ना इसे जरूर है, मैप को देखना जरूर है। और इसलिए आप जो हम इमेज देखते हैं ना वो हमारे माइंड में ज़्यादा टाइम तक रहती है, इसलिए मैप के थ्रू आप लोग देखेंगे तो काफ़ी इजीली आप समझ पाएंगे। देन उसके बाद हमारा आता है ये जो प्रांतीय दल थे, तो इनके क्या कहते हैं, मतलब ये पूरा क्षेत्रीय अपना विशेष बना के चलती हैं। और पिछले तीन दशकों में प्रांतीय दलों की संख्या और ताकत में वृद्धि हुई है। यानी कि इसमें क्या बताया जा रहा है कि कुछ वर्षों से इसमें वृद्धि होती जा रही है। इससे भारतीय संसद विविधताओं से और भी ज़्यादा संपन्न हुई है। किसी एक राष्ट्रीय दल का लोकसभा में बहुमत नहीं है। परिणाम स्वरूप राष्ट्रीय दल प्रांतीय दलों के साथ गठबंधन करने को मजबूर हुए हैं। और उन्नीस सौ छियानवे के बाद से लगभग प्रत्येक प्रांतीय दल को एक या दूसरी राष्ट्रीय स्तर की गठबंधन सरकार का हिस्सा बनने का अवसर मिला है। इससे हमारे देश में संघवाद और लोकतंत्र मजबूत हुए हैं। और इन दलों के ब्यौरों के लिए हम अगले जो मैप है वहाँ पे उसमें बताया गया, आप लोग उसको देख लीजिएगा, राइट। सो इसमें क्या है कि 1996 के बाद से लगभग प्रत्येक प्रांतीय दल को एक या दूसरी राष्ट्रीय स्तर की गठबंधन सरकार का हिस्सा बनने का अवसर मिला है। यानी कि जब पार्टियां बढ़ती गई तो ऑब्वियस है कि उम्मीद जो उम्मीदवार है उनकी संख्या बढ़ेगी। जब अपनी पार्टियां बना रहे हैं, अपने दल बना रहे हैं अलग-अलग, तो जो पब्लिक है, फॉलोवर्स हैं, तो अभी सिर्फ एक के फॉलोवर्स होंगे, लेकिन धीरे-धीरे वो क्या करेंगे कि दूसरे के भी फॉलोवर्स होने लगेंगे। ये एग्जाम्पल मैंने आपको कल या परसों समझाया था कि सपोज मान के चलिए कि आप बहुत लंबे टाइम से रह रहे हैं, आपका वर्चस्व बहुत है, लेकिन धीरे-धीरे हमें क्या लग रहा है, हमें अपना समुदाय बनाते हैं, उसके बाद हमें लगता है नहीं हमें अपनी एक पार्टी बनानी चाहिए, कुछ और लोगों से संपर्क करते हैं, यानी आपके आधे फॉलोवर मेरे पास आ रहे हैं। धीरे-धीरे हम क्या करेंगे, बनाएंगे, और मेरे फॉलोवर फिर अलग, जो उनको भी लगता है कि ये भी ठीक-ठाक नहीं है, अब हमें भी अपना बनाना चाहिए, वो अपना अलग से बना रहे हैं। यानी कि अब मेरे भी फॉलोवर बढ़ रहे हैं, उनके पास जा रहे हैं, जो हमें चाहने वाले थे अब दूसरों के पास जा रहे हैं, दूसरों को चाहने वाले फिर तीसरे के पास, यानी इस तरीके से वो विभाजित हो रहे हैं, पार्टियां बढ़ती जा रही हैं, पब्लिक तो उतनी ही है। और उम्मीदवार यानी कि बात करें तो जो भी, अ, मतदाता होते हैं तो कहीं ना कहीं उनकी संख्या भी उतनी ही है, लेकिन ये जो टुकड़ों में बढ़ते जा रहे हैं, जैसे एक मम्मी पापा के कितने बच्चे हुए, मान लीजिए कि, अ, चार बच्चे हो गए, ठीक है। अब उन चार बच्चों में से क्या हुआ कि पहले तो हमारे पापा जी सिंगल थे, सिंगल पापा जी के हम चार थे। अब चार में से क्या हुआ कि अभी तो हम एक घर में रह रहे हैं, अब वो चार बड़े होंगे, जब चार बड़े होंगे उन चारों का बराबर एक के इस एक इंसान की संपत्ति पे चारों का बराबर हिस्सा बटेगा, चारों का बरा-, जमीन उतनी ही है, घर हमारा उतना ही है, ठीक है, लेकिन बटा हिस्सा कितना, चार बटा चार में वो कितना पाएंगे, एक बटा चार पाएंगे, यानी कि, अ, जो चार है उसका एक एक हिस्सा उनको मिलेगा। अब जब इसमें से मतलब एक का चार हिस्सा उन्हें मिलेगा और उसके बाद उनके भी दो दो बेटे हो गए, अब मान के चलिए उनके भी दो दो बेटे हो गए। अब दो दो बेटों में अभी ज़मीन उतनी ही है। यहाँ पे समझिएगा कि हमारे जो मतदाता हैं अभी उतने ही है, पार्टियां कैसे विभाजित हो रही कि उनके पास ज़मीन उतनी ही है, सब कुछ उतना ही है, कोई कहीं से खरीदा नहीं गया है। अब उन इन चारों के क्या हो गए, चार टुकड़े हो गए एक घर के, एक घर के हुए चार बेटे अलग अलग हो गए, चारों के मान लीजिए दो दो बच्चे हो गए, दो दो बच्चों में इनका भी दो दो बढ़ गया, ठीक है। अब बचा क्या, इन बच्चों के भी मान लीजिए कि दो हो गए। अब जब इन बच्चों के भी दो हो गए, फिर दो दो में बटा, यानी कि एक टाइम ऐसा आएगा कि उनके पास रहने की भी ज़मीन नहीं रहेगी। और यहाँ पे क्या होगा कि फिर हमें आपस में मिल के कि चलो किसी तरीके से हम अपनी सर जो भी है रह के मिल बांट के करते हैं अपना काम, और जो भी जिस तरीके से बन सकता है उसी तरीके से रहते हैं। और आज इंडिया में यही हो रहा है, ज़मीन लगातार घटती जा रही है, जनसंख्या बढ़ती जा रही है। हम घर की अभी एग्जाम्पल से समझ सकते हैं, पूरे देश की यही हालत है कि हमारी ज़मीनें, हमारा एनवायरनमेंट, आज हम बात करें ग्लोबल वार्मिंग इतना बढ़ रहा है, ये हो रहा वो हो रहा, तो ये सारी वजहें हैं। तो इसमें आ, क्योंकि हमारे द्वारा महात्मा गांधी का जी का जो स्टेटमेंट था कि प्रकृति हमारी आवश्यकताओं को ज़रूर पूरा कर सकती है, लेकिन हमारी जो इच्छाएं बढ़ रही हैं उनको नहीं मिटा सकती वो, और उनको मिटाने की हम कोशिश करेंगे तो प्रकृति नष्ट हो जाएगी, और वही हो भी रहा है, ठीक है। तो अब यहाँ से आप समझ सकते हैं कि किस तरीके से जब ये लोग, अब बहुत सारी पार्टियां बन गई, सात सौ प्लस हमने देखा था कि दल है, तो अब उनमें से जब फॉलोवर्स अलग-अलग हो गए तो अब ऐसा गठबंधन की सरकार बनानी ही पड़ेगी आपको, क्योंकि ना तो आपके पास इतना है ना उनके पास इतना है। यानी कि ना तो अब हमारे, मान लीजिए हम बहुत ही बड़े लीडर हैं तो हमारे पास भी दस आए, उनके पास मान लीजिए ग्यारह आ गए, तो दस और ग्यारह में क्या फ़र्क है? तीसरे के पास थोड़ा सा और है। अब हम चाह रहे हैं, हम अपनी सत्ता बनाना चाहते हैं, हम दूसरे से कहेंगे भैया आजा मेरे में मिल जाए, क्या दिक्कत है, हम दोनों मिलके चलाते हैं, और फिर क्या होगी, हमारी गठबंधन की सरकार बनेगी। और यहाँ पे बहुत सी ऐसी सरकारें हैं जो कि गठबंधन के उसमें, मतलब कि कई स्टेटों में ऐसा होगा, आप देखिएगा, चेक करिएगा अपने ही स्टेट में कि कहीं गठबंधन की सरकार तो नहीं है, ठीक है। अब उसके बाद ये मैप आप लोग करेंगे। देन अब हम आते हैं राजनीतिक दलों के लिए चुनौतियाँ। अब जो राजनीतिक दल हैं उनके लिए क्या-क्या चुनौतियाँ हैं, क्योंकि ऐसा तो नहीं इतना सब कुछ आसानी से हमारे लिए हो जाता है। अब यहाँ पे हमने देखा कि लोकतंत्र के कामकाज के लिए राजनीतिक पार्टियाँ कितनी महत्वपूर्ण हैं, यानी कि लोकतंत्र किसी भी कंट्री में यदि है तो वहाँ पे कामकाज के लिए राजनीतिक पार्टियाँ इंपॉर्टेंट है, ये हम पहले ही पढ़ चुके हैं, और क्यों इम्पोर्टेंट है ये भी हम पढ़ चुके हैं। एंड आई होप कि आपके ये सारे डाउट क्लियर होंगे, और क्लियर नहीं है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जो भी डाउट हुआ करे यार, प्लीज़ आप लोग कमेंट करके बता दिया करिए, कोई भी डाउट मत रखिए। जब तक हमारा ये चैप्टर चल रहा है हम एक एक वर्ड, आप कभी सोचे हैं कि एक NCERT जो आप दो घंटे में पढ़ सकते हो वो हम तीन दिन में, जबकि एक एक घंटे की क्लास लेके तीन दिन चार दिन पाँच दिन में कंप्लीट कर रहे हैं।
तो रीज़न सिर्फ इतना ही है कि अभी तो हमें इतना जल्दी एग्ज़ाम देना नहीं। आई होप कि आप जितने भी हैं तो काफ़ी अभी छोटे ही हैं, तो हमें जब भी एग्ज़ाम दें बहुत ही पूरी ताकत के साथ लगें, इतना अच्छे से हमारा सारा कंप्लीट हो जाए। और मेरी ही क्लास नहीं, ias point में जितनी भी क्लासेज आ रही हैं तो यूट्यूब में पहली बार ऐसा आपको शायद देखने को मिल रहा हो कि NCERT के एक एक पॉइंट, यानी कि एक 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 भी उसमें नहीं छोड़ा जा रहा, जो भी किताब में लिखा है अपने से कुछ जोड़ा नहीं जा रहा है। हाँ, जो थोड़ा करंट वगैरह का मैटर है वो तो जोड़ना ही पड़ेगा, लेकिन NCERT का कोई भी टॉपिक छोड़ा नहीं जा रहा। तो इसलिए आप लोग प्लीज़ डाउट मत रखिए, और इतने में भी आपका डाउट रहा तो फिर ये हम लोगों के लिए शर्म की बात है और आप लोगों के लिए तो और ज़्यादा शर्म की बात है। बुरा मत मानिएगा, क्योंकि आप लोग बोल नहीं रहे हो यार, हम बोलोगे नहीं तो हम लोग समझेंगे कैसे कि आपको क्या नीड है। तो कमेंट बॉक्स में एंड इतना तो आशा कर सकते हैं कि आप लोगों को थोड़ा बहुत लिखना उखना तो आता होगा, तो लिख के बता सकते हैं। समझ में नहीं आया हम लोग बिल्कुल समझाएंगे आपको, कोई डांटने वाला नहीं, कोई मारने वाला नहीं है, क्योंकि डिजिटल छड़ी अभी तक बनी नहीं है। बन जाएगी तो उसके लिए फिर आप लोग डरिएगा, लेकिन अभी बनेगी नहीं, जब तक हम लोग कहीं आगे निकल जाएंगे तब बनेगी, सोचा जाएगा, ठीक है। तो इसलिए डरना नहीं है, जितना भी हो नहीं बन रहा कोई आपकी इंसल्ट नहीं करने वाला। आप अपने अकेले रूम पे बैठे हो, वहाँ पे आप अकेले हो, कोई ये नहीं कहेगा अरे ये नहीं बन रहा। आ, आज अशोक जी का एक डाउट आया, बहुत प्यारा सा है, ठीक है, मैं उसे बहुत अच्छे से समझाने वाली हूँ, अभी लास्ट में समझाऊंगी। तो इसलिए अब मेरी आपसे ये रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आपके डाउट जितने भी हो मत रखिएगा, नहीं तो आप लोगों के लिए ही घाटा होगा वो। हम लोग तो नहीं बताओगे आप तो आगे बढ़ जाएंगे, और इतना टाइम जब ले रहे हैं तो आप इतना बता सकते हैं कि हाँ ये डाउट है हमारा। सो अब हम इसमें आते हैं, आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे क्या है कि लोकतंत्र के कामकाज के लिए राजनीतिक पार्टियां कितनी महत्वपूर्ण हैं। चूँकि क्या होता है कि दल ही लोकतंत्र का सबसे ज़्यादा प्रकट रूप है, इसलिए यह स्वाभाविक है कि लोकतंत्र के कामकाज की गड़बड़ियों के लिए लोग राजनीतिक दलों को ही दोषी ठहराए। पूरी दुनिया में लोग इस बात से नाराज रहते हैं कि राजनीतिक दल अपना कामकाज ठीक से नहीं करते हैं, यानी पूरी दुनिया में, इसमें क्या वर्ड लिखा है वो पूरी दुनिया में, ऐसा नहीं कि अकेले इंडिया वाले ही नाराज रहते हैं, पूरी दुनिया में ये सिस्टम चलता रहता है, कोई संतोष नहीं मानता है। और क्या होता है कि हमारे लोकतंत्र के साथ ही साथ भी यही बात लागू होती है, आम जनता की नाराजगी और आलोचना राजनीतिक, यानी कि आ, ऐसा नहीं कि हमारे देश के साथ नहीं होता या हमारे देश के साथ बस ही होता है, हर एक देश में यही हालत होती है। और यहाँ पे क्या है कि राजनीतिक दलों के कामकाज के चार पहलुओं पर ही केंद्रित रही है, यानी कि राजनीतिक दल के जो कामकाज हैं वो चार पहलुओं पर ही केंद्रित रही है। लोकतंत्र का प्रभावी उपकरण बने रहने के लिए राजनीतिक दलों को इन चुनौतियों का सामना करना चाहिए और इन पर जीत हासिल करनी चाहिए, यानी कि इन्हें कुछ चुनौतियों का सामना करना चाहिए, उनके लिए इम्पोर्टेंस है, ठीक है। अब देखते हैं कौन-कौन सी चुनौतियों का सामना करनी चाहिए।
देन इसमें फर्स्ट आता है कि पहली चुनौती कि पार्टी के भीतर आंतरिक लोकतंत्र का ना होना, यानी कि पार्टी के भीतर सबसे पहली जो चुनौती है कि आंतरिक लोकतंत्र का ना होना। हमने बात की थी कि हमारे स्कूल में भी लोकतंत्र होता है, हमारे घर में भी लोकतंत्र होता है। आपको यदि याद हो तो हम सेवन्थ क्लास में में भी पढ़ रहे थे या एट्थ में, एट्थ में शायद था, ठीक है। वहाँ पे हमने देखा था कि हमारे स्कूल में, घर में, हर एक प्लेस में हम लोकतंत्र का डिफिनेशन बता सकते हैं, वहाँ पे लागू होता है ये कि वहाँ पे भी हमें लोकतंत्र दिखाई देना चाहिए। तो अब राजनीतिक पार्टियां यहाँ पे भी लोकतंत्र दिखाई देना चाहिए ना। तो सबसे बड़ी कमी तो यही इसमें बताया गया कि आंतरिक लोकतंत्र नहीं है यहाँ पे। बाहर से तो इंडिया लोकतांत्रिक कंट्री है, लेकिन इनके अंदर लोकतंत्र नहीं है। अब वो समझते हैं कैसे नहीं है। सारी दुनिया में यह प्रवृत्ति बन गई है कि सारी ताकत एक या कुछ एक नेताओं के हाथ में सिमट जाती है। पार्टियों के पास ना सदस्यों की खुली सूची होती है, ना नियमित रूप से सांगठनिक बैठकें होती हैं। इनके आंतरिक चुनाव भी नहीं होते। कार्यकर्ताओं से वे सूचनाओं का साझा भी नहीं करते हैं। सामान्य कार्यकर्ता अनजान ही रहता है कि पार्टी के अंदर क्या चल रहा है। और यहाँ पे क्या हुआ कि उसके पास ना तो नेताओं से जुड़कर फैसलों को प्रभावित करने की ताकत होती है और ना ही कोई और माध्यम। परिणाम स्वरूप पार्टी के नाम पर सारे फैसले लेने का अधिकार उस पार्टी के नेता हथिया लेते हैं। चूँकि कुछ एक नेताओं नेता क्या करते हैं कि जो भी नेताओं के पास ही असली ताकत होती है, इसलिए जो उनसे असहमत होते हैं उनका पार्टी में टिके रह पाना असंभव ही होता है। ठीक है, तो अब यहाँ पे क्या बात की गई है कि इसमें ये बताया गया कि बहुत मुश्किल हो जाता है, यानी कि पार्टी में टिके रह पाना असंभव होता है। पार्टी के सिद्धांतों और नीतियों से निष्ठा की जगह नेता से निष्ठा ही ज़्यादा महत्वपूर्ण बन जाती है। यानी कि इसमें क्या होता है कि पार्टी के जो सिद्धांत हैं, जो नीतियां हैं, वो सब साइड में रख दो, आप नेता पे ही निष्ठा रखो। मान लीजिए किसी पार्टी का एक कोई हेड है, ऑब्वियस है पार्टी का एक लीडर होगा। जब किसी पार्टी का एक लीडर है, उसके जो भी क्षेत्रीय प्रांतीय उम्मीदवार हैं उनका कहीं पे अंदर का कोई मतलब ही नहीं है। अब पार्टी में लोकतंत्र कैसे नहीं है? मान लीजिए हमारा घर है, घर में आ, आपके क्या कर रहे हैं, आपके पेरेंट्स हैं, यहाँ पे आप हो, ठीक है, यहाँ पे आप हो और यहाँ पे आपके भैया हैं, आपकी बहन है, आपके मम्मी है, आपके पापा हैं, राइट। अब इनके बीच में वार्तालाप हो रहा है, सारी चीज़ें जो भी नीति नियम कानून जितना भी है, क्या करना कैसे करना, को कहाँ जाना क्या करना, मतलब वो सारा चीज़ डिस्कस कर रहे हैं ये लोग।
आपको उसमें कोई भी इन्वॉल्वमेंट नहीं कर रहे हैं वो लोग, आपकी कोई भी इम्पोर्टेंस वहाँ पे नहीं है। आप क्या कहोगे कि हमारे घर में ही लोकतंत्र नहीं है, यानी कि हम लोकतांत्रिक कंट्री में रह रहे हैं, हमें अधिकार है कि आप क्या कर रहे हो हम जान सकते हैं, क्योंकि हम आपके घर में रह रहे हैं। लेकिन जब घर का एक हिस्सा है, हमें जानने का पूरा पूरा हक है। लेकिन यहाँ पे क्या कर किया जा रहा है हमारे साथ, हमें इधर से साइड कर दिया जा रहा, जो भी बातें हो रही हैं जब हो जाता है तो हमें पता चलता है कि अच्छा ये हो गया, कब हुआ पता नहीं था। तो इस तरीके की कुछ कंडीशन जब आ जाती है तो हम ये भी कह सकते हैं हमारे घर के अंदर भी लोकतंत्र नहीं है, यानी कि पार्टी हमारी एक घर हो गई, घर में बहुत सारे मेंबर हैं, उस पार्टी के बहुत सारे सदस्य हैं, जो उस पार्टी के लीडर एक होगा, उनके कुछ जितने भी आपने देखा था कि पार्टी फिर उम्मीदवार वो सीटें वगैरह देते हैं, तो वहाँ से वो जो है तो उनको तो पता ही नहीं होता कि भैया हमारी पार्टी वालों ने क्या कर दिया, पार्टी के नाम पर ही वही एक लीडर है और वही सारी काम कर रहा। तो यहाँ पे क्या बताया गया, सबसे बड़ी चुनौती है कि पार्टी के अंदर ही लोकतंत्र नहीं है। तो इस बात को आप ध्यान में रखिएगा कि इनकी चुनौतियाँ क्या हैं। देन उसके बाद हमारा आता है दूसरी चुनौती है, पहली चुनौती से ही जुड़ी हुई है। जो दूसरी चुनौती है वो क्या है, पहले से ही जुड़ी हुई है, यह है वंशवाद की चुनौती। अब ये तो और ही महान आ गई वंशवाद की चुनौती। यहाँ भी क्या होता है, चूंकि अधिकांश दल अपना कामकाज पारदर्शी तरीके से नहीं करते, इसलिए सामान्य कार्यकर्ता के नेता बनने और ऊपर आने की गुंजाइश काफ़ी कम होती है। यहाँ पे बहुत अच्छी बात लिखी गई है कि जितने भी दल होते हैं ना, मतलब ऐसा नहीं कि सारे के सारे, अधिकांश दल की बात की गई है कि ज़्यादातर दल, मतलब आप कुछ कह सकते हो कि ईमानदार भी हैं, ठीक है, यहाँ पे कोई शक नहीं है। तो यहाँ पे क्या होता है कि ज़्यादातर पारदर्शी यानी कि उनमें ट्रांसपेरेंसी नहीं होती है। वो क्या करते हैं कि हमें उनके कामकाज के बारे में कोई जानकारी नहीं होती है, कोई जानकारी नहीं होती है तो वही है कि लोकतंत्र नहीं है अंदर। जब हमें पार्टी के हम हम भी सदस्य हैं, हमें जानकारी नहीं है तो हमारे पार्टी के अंदर लोकतंत्र की भावना तो है ही नहीं। तो इसमें क्या हो रहा है कि यहाँ पे पारदर्शी तरीके से जब वो काम नहीं करते और इसलिए सामान्य कार्यकर्ता के नेता बनने और ऊपर आने की गुंजाइश काफ़ी कम होती है। यानी कि जो सामान्य कार्यकर्ता होते हैं ना, तो इसी वजह से उन्हें बनने यानी कि पार्टी का लीडर बनने या ऊपर आने की गुंजाइश ना बहुत कम होती है, क्योंकि उन्हें हवा ही नहीं लगने पाती कि ये कर क्या रहे थे, पाँच साल निकालो अपना साइड हट लो। देन उसके बाद क्या होता है, जो लोग नेता होते हैं वे अनुचित लाभ लेते हुए अपने नज़दीकी लोगों और यहाँ तक कि अपने ही परिवार के लोगों को आगे बढ़ाते हैं। अनेक दलों में शीर्ष पद पर हमेशा एक ही परिवार के लोग आते हैं। यह दल के अन्य सदस्यों के साथ अन्याय है। यह बात लोकतंत्र के लिए भी अच्छी नहीं है। यानी कि वंशवाद कैसे चला कि पहले बाप, फिर बेटा, फिर बेटे का बेटा, फिर बेटे का बेटा, यानी कि इस तरीके से वो अपना ही ला रहे हैं, कोई दूसरा यहाँ पे नहीं आ रहा, क्योंकि उन्हें हवा ही नहीं लग रही कि अंदर हो क्या रहा। वो एक सामान्य कार्यकर्ता है, काम कर रहे हैं, उसके बारे में कुछ तो पता नहीं है उनको।
तो यहाँ पे कहीं ना कहीं ये लोकतंत्र के लिए हमारे सही नहीं है। आप देखोगे आपके इलाके में ही होगा, तो आप देखोगे जो भी आपके इलाके के सांसद या पार्षद होंगे वो क्या करते हैं कि आप पहले वो खुद तो हैं, देन उसके बाद चलो निसंतान है तो कोई बात नहीं है, तो फिर भाई भतीजा तो चलता ही है कि अपने भाई को रखो, भतीजे को रखो, या तो अपने ही बेटे को उसमें आगे बढ़ाओ। ज़्यादा प्योरिटी आप, आप ही खुद सोचिए कि यदि आप ही होते तो आप क्या करते। मान लीजिए कि आपके अंदर बहुत ज़्यादा ही ईमानदारी, बहुत ही ज़्यादा, तब की बात छोड़िए, लेकिन थोड़ा बहुत ईमानदारी भी है ना, तो आप पहले अपने घर को ही आगे बढ़ाने की कोशिश करेंगे कि जहाँ पे हम हैं उस पे हमारा अस्तित्व बना रहे, हमारे रहने पर भी और ना रहने पर भी। तो फिर वहाँ पे अब महात्मा गांधी जी जैसे कोई हो गए कि चलो एक बार क्या था कि मतलब उनके बेटे को दाखिला लेना था कॉलेज में, वो जाते हैं और उन्होंने भी एकदम से सामान्य तरीके से, जबकि उन्होंने कहा था गांधी जी से कि आप हमारी सिफारिश लगवा दो, उन्होंने कहा बेटा जाओ आप वहाँ जाके अपना एंट्रेंस दो, पास हो गए तो एडमिशन ले लो, वरना हमारी कोई उसमें तुम्हारे लिए मदद नहीं मिलने वाली है। और जब जाते हैं वो और वहाँ पे जाके बोलते हैं, उन्होंने कहा क्या मजाक कर रहे हो, गांधी जी के बेटे हो। फिर उसके बाद उन्हें पता चलता है प्रोफेसर को कि ये गांधी जी के बेटे हैं, लेकिन पहले उन्हें कोई पता नहीं चलता है और ना ही गांधी जी साफ-साफ मना कर देते हैं कि मैं नहीं जा पाऊँगा, तुम्हें दाखिला लेना है तुम खुद की मेहनत से लो। लेकिन यहाँ पे राजनीति है और आजकल इतनी अच्छाई बची कहाँ है, ठीक है। तो यहाँ पे अ, क्या होता है कि कहीं ना कहीं ये सारी चीज़ें चलती रहती हैं और ये मतलब सीधा तौर से समझिए कि यदि ऐसा चलता रहा तो हमारे लोकतंत्र के लिए खतरा है, क्योंकि हमने लोकतंत्र को बहुत अच्छे तरीके से समझा है कि लोकतंत्र क्या कहता है, हमारा क्या चाहता है और हमारे यहाँ क्या हो रहा है। देन उसके बाद क्या होता है, क्योंकि इससे अनुभवहीन और बिना जनाधार वाले लोग ताकत वाले पदों पर पहुंच जाते हैं। अब जरूरी नहीं कि महात्मा गांधी जी के अंदर जो भी ताकतें थी, जो भी अनुभव था, क्या उनके बेटे के पास था? बिल्कुल हम नहीं कह सकते यार कि बेटे के पास उनके था या नाती के पास था उनके, ये जरूरी नहीं है। एक मन मम्मी पापा कई सारी संतानें होती हैं, सब अलग-अलग होती हैं, कोई बहुत इंटेलिजेंट होता है, कोई बहुत मूर्ख होता है, कोई मीडियम में होता है, कोई कुछ होता ही नहीं है। तो इसमें क्या हो गया कि यहाँ पे हम नहीं कह सकते कि आज कोई हमारे यहाँ के पार्षद हैं या सांसद हैं तो वो बहुत अच्छे हैं, यानी कि उनकी लीडरशिप करने की जो भी क्वालिटी है काफ़ी बेटर है, बट उनके बेटे आ रहे हैं ना बिल्कुल नाम मात्र के। मेरे इलाके में कुछ ऐसा हुआ, मुझे बहुत अच्छे तरीके से पता है कि मेरे यहाँ के जो भी सांसद थे उनके बेटे जी जो आए हैं अभी बने हैं, ठीक है, तो उनके बेटे को बाप के नाम पे तो वोट वगैरह मिल गई, अच्छा खासा काम था, सब कुछ था तो मिल गई। अब उस बेटे में नाम मात्र की क्वालिटी नहीं लीडरशिप की, नाम मात्र की नहीं, उस बेटे से स्पीच देते भी नहीं बनता है। अब आप समझ सकते हैं कि कहीं वो जाके क्या करता है कि चुपचाप बैठा रहता है, उसे ये भी नहीं आता कि हम क्या बोलें क्या ना बोलें।
तो अब ऐसी तो सिचुएशन होती है, सीधे तौर से आप समझ सकते हो, ये मैं बिल्कुल रियलिटी बात बता रही हूँ कि उनके जो पिताजी थे बहुत अच्छे लीडर थे, अच्छा खासा काम किया, उन्हीं के नाम पे उनके वोट, बेटे को वोट मिली और वो बेटे सत्ता पे आते हैं, यहाँ के सांसद बनते हैं। लेकिन उन्हें कहीं पे भी आप किसी भी फंक्शन पे बुला लो, किसी भी समारोह पे उन्हें बुलाया जाता है और उनसे आशा की जाती है कि नेताजी दो शब्द बोल दें, तो नेताजी का मुंह जल्दी नहीं खुलता, क्योंकि नेताजी में वो क्वालिटी नहीं, नेताजी बोलें क्या। तो कुछ ऐसा होता है कि अब वंशवाद सीधे तौर से आपको देखने को मिल ही रहा, और हो सकता है कि जो मेरे यहाँ है आपके यहाँ भी कहीं ना कहीं किसी के यहाँ तो ऐसी सिचुएशन आती है, और ये कोई आम बात नहीं है। और उसके बाद क्या होता है कि यहाँ पे यह प्रवृत्ति कुछ प्राचीन लोकतांत्रिक देशों सहित कमोबेश पूरी दुनिया में दिखाई देती है। और तीसरी चुनौती हमारी क्या होती है कि दलों में खासकर चुनाव के समय पैसा और अपराधी तत्वों की बढ़ती घुसपैठ होती है। वाह, यहाँ पे क्या होता है, पैसा भी बहुत ज़्यादा लगता है भैया, ऐसा नहीं है कि कोई एक काम कार करता है उसके पास इतनी मनी भी नहीं होती ना, पावर तो ठीक है, पैसा हो तो मिनटों में हमारी पावर पता नहीं कहाँ पहुँच जाती है। हम धरती से आसमान में कब पहुँचते हैं ना पता नहीं चलता। जो क्या होते हैं अचानक से अमीर हो जाते हैं, जो घोटाला वगैरह करते हैं, फिर उनकी इज्जत देखो आप ना क्या बढ़िया बनती है ठाट बाट से। तो किसी के पास पैसा हो ना तो उसकी जल्दी मतलब इज्जत बनाने में टाइम नहीं लगता उसे, लोग बहुत जल्दी पहचानने लगते हैं। गरीब को कोई नहीं पहचानता है, बड़े आदमियों को सब पहचानते हैं, जो नहीं जानते वो भी जानने लगते हैं। ये बिल्कुल सत्य है। और यहाँ पे चुनाव पे तो पैसा, हाँ बिल्कुल, यदि रियलिटी में इसकी जाए ना, हम एक बनावटी बात ना करके सच्चाई की बात करें तो जब चुनाव होता है ना तो आप भी पैसा बहुत सारा लूट सकते हैं। आप एक मतदाता हैं और आपको लगता है कि हमें पैसे की ज़रूरत है, जिससे भी चाहें दस पचास हज़ार तो आपकी जेब में उस टाइम तो पड़े ही रहेंगे, कोई टेंशन नहीं इसमें कि नहीं होंगे। देन उसके बाद क्या होता है, चूँकि पार्टियों की सारी चिंता चुनाव जीतने की होती है, यानी कि जो पार्टी होते हैं अब उनका रहता है कि हमें तो चुनाव जीतना है। फिर वहाँ पे क्या होता है ना, साम दाम दंड भेद, किस भी तरीके से हम जीतेंगे डजेंट मैटर, हमें जीतना है सो जीतना है। फिर क्या होता है, आता है इसके लिए कोई भी जायज़ नाजायज़ तरीका अपनाने से परहेज नहीं करती पार्टियां। क्या करती है, जायज़ हो या नाजायज़ हो, यदि मैंने बताया ना साम दाम दंड में सही से बन रहा है तो ठीक है, नहीं बन रहा तो भी ठीक है भैया, नहीं बन रहा मान जाओ इज्जत से तो मान जाओ, नहीं तो हम तो मनवा ही लेंगे। तो इस तरीके से कुछ होता है। और वे ऐसे ही उम्मीदवार उतारती हैं जिनके पास काफ़ी पैसे हों या जो पैसे जुटा सके। किसी पार्टी को ज़्यादा धन देने वाली कंपनियां और लो, अमीर लोग उस पार्टी की नीतियों और फैसलों को भी प्रभावित करते हैं। कई बार क्या होता है कि पार्टियां चुनाव जीत सकने वाले अपराध का समर्थन करती हैं या उनकी मदद लेती हैं। दुनिया भर में लोकतंत्र के समर्थक लोकतांत्रिक राजनीति में अमीर लोग और बड़ी कंपनियों की बढ़ती भूमिका को लेकर चिंतित हैं। यहाँ पे आपने सुना होगा कि इन्हें जो पार्टियां होती हैं ना, इन्हें फंड मिलता है। इन सारे लोगों को क्या होता है, मतलब कि इनको दान मिलता है। बहुत बड़ी बड़ी कंपनियों के जो होते हैं ना, वो इन्हें फंड देते हैं। अब क्यों देते हैं, आप दिमाग लगा सकते हैं, क्योंकि जब वो बड़ी बड़ी कंपनियां हैं तो भैया सही तरीके से तो कोई ईमानदार व्यक्ति चला नहीं पाएगा। इतना बड़े कम आप ओहदे पे पहुंचते हो तो कहीं ना कहीं तो हमें झूठ बोलना ही पड़ता, कुछ करना ही पड़ता। और जहाँ पे अपनी ही सरकार हो, कौन हमारा क्या कर लेगा। तो ये लोग बहुत ज़्यादा पैसा देते हैं। थोड़ा आप लोग इसके बारे में चेक करेंगे ना, जो चुनाव फंड मिलता है किस तरीके से लोग देते हैं, बहुत ज़्यादा पैसा मिलता है इन लोगों को सच में, मतलब इतना लोग देते हैं और देते हैं तो आपको लगता होगा खैरात लुटा रहे हैं, बिल्कुल भी नहीं, वो अपने फ़ायदे के लिए दे रहे हैं, क्योंकि आज इनकी सरकार आ गई। और वो देते भी उस पार्टी को जहाँ से उन्हें आशा रहती है कि हाँ ये जीत जाएगी। ऐसा नहीं दे देते कि चलो हमने दे दिया ऐसे ऐरे गहरे नत्थू खैरे को, तो वहाँ पे पैसा भी हमारा गया। अब दान दिया हुआ पैसा कोई रिटर्न थोड़ी ना करेगा, तो अब पैसा भी हमारा गया और <laughs> कोई काम भी नहीं हुआ, तो ऐसा पैसा बर्बाद भी नहीं करते, लेकिन पैसा काफ़ी मिलता है पार्टियों को। तो यहाँ पे और हमने पढ़ा भी था कि चुनाव के पैसा खर्च करने की भी कुछ लिमिट होती है, लेकिन यहाँ तो जितनी लिमिट दी गई थी कि लोकसभा के चुनाव में खर्च होनी है, उतनी लिमिट आप देखोगे ना तो गांव का एक सरपंची का जो चुनाव लड़ रहा है वो खर्च कर देता है, उससे कहीं ना कहीं ज़्यादा ही खर्च कर देता है, क्योंकि उतना तो चुनाव के टाइम का था। और जो पाँच साल पहले से तैयारी करने लगते हैं वो कितना पैसा खर्च करते होंगे ये आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। तो कुछ सिचुएशन हमारी ये पैसा वाला भी, और वो लोग पकड़ते भी हैं, जिसके पास पैसा है वो कुछ भी खरीद सकता है, वोट तो नॉर्मल बात है। देन उसके बाद चौथी कंडीशन जो आती है कि चुनौती जो हमारी चौथी है वो क्या है, पार्टियों के बीच विकल्पहीनता की स्थिति की है। सार्थक विकल्प का मतलब यह होता है कि विभिन्न पार्टियों की नीतियों और कार्यक्रमों में महत्वपूर्ण अंतर हो। हाल के वर्षों में दलों के बीच वैचारिक अंतर कम होता गया और यह प्रवृत्ति दुनिया भर में दिखती है। जैसे ब्रिटेन की लेबर पार्टी और कंजर्वेटिव पार्टी के बीच अब बड़ा कम अंतर रह गया है। दोनों दल बुनियादी मसलों पर सहमत हैं और उनके बीच अंतर बस ब्यौरों का रह गया है कि नीतियाँ कैसे बनाई जाए और उन्हें कैसे लागू किया जाए। देन उसके बाद क्या है कि अ, अपने देश में भी सभी बड़ी पार्टियों के बीच आर्थिक मामलों पर बड़ा कम अंतर रह गया है। जो लोग इससे अलग नीतियाँ चाहते हैं उनके लिए कोई विकल्प उपलब्ध ही नहीं है। कई बार क्या होता है कि लोगों के पास एकदम नया नेता चुनने का विकल्प भी नहीं होता, क्योंकि वही थोड़े से नेता हर दल में आते जाते रहते हैं, दल बदलू होते हैं, ठीक है, कि एक दल में आएंगे फिर दूसरे दल में नहीं, इधर हमारी बन रही है तो दूसरे में चले गए, दूसरे में नहीं बन रही तीसरे में चले गए, तो वो दल बदल करते रहते हैं। तो दल बदल के बारे में हम लोग अभी डिस्कस करने वाले हैं।
देन उसके बाद हम आगे देखते हैं इसमें जो भी बातें हमारी दी गई हैं। तो यहाँ पे जो दल बदल हमारा कानून आता है, ठीक है, तो इसमें क्या होता है, यहाँ पे ये लिखा हुआ है ये दल बदल के बारे में कि यहाँ पे विधायिका के लिए किसी दल विशेष से निर्वाचित होने वाले प्रतिनिधि का उस दल को छोड़कर किसी अन्य दल में चले जाना। जैसे आ, मैं किसकी बात करूँ यहाँ पे आ, बहुत से ऐसे लीडर हैं, मुझे सचिन पायलट तो खैर किसी दल में नहीं गए थे, लेकिन आ, मुझे याद नहीं आ रहा अभी हाल फिलहाल में यार आ, कुछ ऐसे थे जो एक दल को छोड़ के दूसरे दल में सम्मिलित हुए हैं, ठीक है। आपको बताना, आपको यदि वो क्लियर हो तो। तो ये हमारी दसवीं अनुसूची में दल बदल के बारे में बात की गई है, तो थोड़ा अनुसूची को भी लिख लीजिएगा कि दल बदल कानून जो बनाया गया है किस अनुसूची में, वो दसवीं अनुसूची में बात की गई है, ठीक है। और दल बदल का मतलब क्या होता है कि विधायिका के लिए किसी दल विशेष से निर्वाचित होने वाले प्रतिनिधि का उस दल को छोड़कर किसी अन्य दल में चले जाना, यानी कि आप उस दल को छोड़ दोगे जिस दल से आपने जीता। सचिन पायलट जी को था ना कि कुछ हम अच्छा जो भी था उनका अपना रहा होगा कि अच्छी मिनिस्ट्री आपको देंगे, क्योंकि विधायकों से ही तो मंत्री बनते हैं। अब वो उनको जो चाहिए था वो नहीं मिला, और जब नहीं मिला तो फिर उन्होंने अपना क्या किया, वहाँ से निकल लिए। तो इन्होंने इन्हें हम ये नहीं कह सकते कि इन्होंने दल बदला है। दल बदलने का मतलब क्या होता है, अभी हम देखेंगे इलेवेंथ क्लास में ही ये दल बदल के बारे में बहुत अच्छे तरीके से कि एक व्यक्ति थे जो कि सबसे पहले उन्हीं से ये बात, फिर ये दसवीं अनुसूची जोड़ा गया था, जो हमारी हमारे पास पहले मूल संविधान में आठ ही अनुसूचियां थी, लेकिन बाद में तीन चार अनुसूचियां फिर अब बारह है ना, तो कुछ जोड़ी गई थी। तो इसमें क्या होता है, जो दसवीं अनुसूची की बात करता है तभी जोड़ा गया था, क्योंकि वो जो व्यक्ति थे कई बार, यानी कि एक बार नहीं, दिन <laughs> चौबीस घंटे के अंदर अंदर या एक दो तीन दिन के अंदर अंदर उन्होंने कई दल बदले। अब ऐसे में तो समस्या बन गई कि भाई ऐसे दल बदलेंगे ये लोग, तब तो बहुत ज़्यादा समस्या हो गया कि इनको जहाँ भी मन कर रहा तब कानून बनाया गया था दसवीं अनुसूची, फिर संविधान में संशोधन किया गया था कि ऐसे में बहुत ज़्यादा ये गंभीर समस्या हो जाएगी ना। आप सोच सकते हो कि कोई भी एक इंसान एक दिन में चार पार्टियां बदल रहा है, आज इसमें जा रहा, कल उसमें जा रहा, परसों उसमें जा रहा। इस तरीके से तो व्यवस्था हमारी चरमराएगी, किसी पे भरोसा ही नहीं रह जाएगा। अभी हम बात कर रहे हैं कि अंदर लोकतंत्र ही नहीं पार्टी में, और फिर तो कुछ भी नहीं रह जाएगा, खोखली हो जाएंगी सब। और कहीं ना कहीं नीतियों का निर्माण वगैरह तो यही कर रहे हैं ना, हम लोग लागू करा रहे हैं। कोई एक एडमिनिस्ट्रेटिव है, सुप्रीम कोर्ट है, वो जो संविधान कहता है वो कर रहे हैं। संविधान बनाया किसने? हम बात करते हैं सुप्रीम कोर्ट से ऊपर कोई नहीं है, लेकिन संविधान बनाया किसने? नीति और नियम बना कौन रहा है? ये संसद वाले लोग बना रहे हैं ना। उसके बाद संविधान क्या कर रहा है, जो हमारा न्यायपालिका है यानी सुप्रीम कोर्ट जो है, वो सिर्फ उसका काम क्या है कि वो संविधान के आधार पे इन्होंने आरक्षण का मुद्दा लाया, कृषि बिल लाया, तो वो संविधान के आधार पे, जो संविधान पे बातें लिखी हुई उस आधार पे वो चर्चा करेंगे कि ये राइट है या रॉन्ग है, और उस आधार पे वो न्याय देंगे।
तो यहाँ पे तो सुप्रीम कोर्ट का ये काम हुआ, लेकिन बना कौन रहा, कर कौन रहा है? और यदि एक एडमिनिस्ट्रेटिव की बात करें तो वो तो बस क्या है कि उन्हें अपना है कि जो वो बना दे रहे उन्हें हमें लागू कराना है, हम किस तरीके से उसे लागू करा सकते हैं अपने डिस्ट्रिक्ट में, अपने क्षेत्र में, तो वो उनका काम होता है। तो यहाँ पे तो आप समझ सकते हैं कि उनका ओहदा क्या है, जो भी राजनीतिक पार्टियां हैं या दल हैं। तो इसलिए थोड़ा सा ये सारी चीज़ें आप लोग रखिएगा और दसवीं अनुसूची इसके बारे में आप लोग लिख लीजिएगा और बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। हम लोग इलेवेंथ क्लास में और भी बेहतर तरीके से इन सारी चीज़ों को ना समझने वाले हैं। अभी तो <laughs> मतलब जो कहानी है मेन कि किस तरीके से सरकार आती है, पहले नेहरू जी की, फिर इंदिरा जी की, फिर जवाहर जी की, जो भी है जितने भी हैं, आ, तो वो सारी चीज़ें हम देखेंगे, क्या कैसे होता है, कब अटल जी आते हैं, कब इनकी तख्ता पलट होता है, जो हम बोलते हैं तख्ता पलट, अचानक से कि हमेशा हर एक स्टेट में कांग्रेस रहने वाली, आज कहीं नामो निशान नहीं दिखता हमको, कहीं कहीं दिखता है। तो कैसे ये सारी सिचुएशंस हुई हैं वो समझेंगे। हाँ, थोड़ा सा अब ये जो टॉपिक है ना इसको कल कवर करेंगे। अशोक का जो डाउट था उसमें था बुद्धिजीवी किसे कहते हैं। तो बुद्धिजीवी <laughs> you know कि बुद्धिजीवी, मैं आपको कहूँ ना कि आप बहुत बुद्धिजीवी हो, तो आप भले ही मतलब नहीं जानते ना, आप अपने आप में बहुत गर्व करोगे मैं बहुत बुद्धिजीवी हूँ। बुद्धिजीवी का मतलब होता है कि जीव मतलब तो आप प्राणी हो एक, बुद्धि मतलब आप समझ सकते हो कि बुद्धि में हमारे पास ज्ञान है, नॉलेज है। नॉलेज और ज्ञान दोनों ही अलग-अलग चीज़ें होती हैं। नॉलेज है कि चलो हमारे पास थोड़ा बहुत है, ज्ञान का मतलब है ना कि उस नॉलेज जो थी हमारे पास उसको हमने कैसे ज्ञान में कन्वर्ट कर लिया, कि एक ही नॉलेज से हमने दल बदल पढ़ा, दल बदल के कॉन्सेप्ट से हम क्या-क्या चीज़ें वहीं पे लिंक कर सकते हैं, क्या-क्या जोड़ सकते हैं, तब हमारे पास ज्ञान आ जाता है। हम आम बोलचाल की भाषा में कह देते हैं चल बहुत बुद्धिजीवी मत बन तू, यानी कि तुम तो बहुत बुद्धिजीवी हो गए हो, तुम तो बहुत होशियार हो गए, तुम बहुत इंटेलिजेंट हो गए हो। तो ऐसे वर्ड जो होते हैं ना, तो इसका मतलब क्या होता है कि आदमी थोड़ा बहुत क्या होने लगता है, एक नॉर्मल इंसान से थोड़ा आगे आने लगता है। कि जैसे आपके घर में यहाँ पे मान लीजिए कि सब कोई हैं, आप लोग हैं, तो आप उन सबसे थोड़ा बहुत आगे हो, मतलब कि आपका जो माइंड है, आपकी जो सोचने की क्षमता है, आपकी जो बोलने की कैपेसिटी है, या किसी भी अपने बात को किसी को समझाने का आपका जो तरीका है, वहाँ से लोगों को ये समझ में आता है गजब, इसमें तो काफ़ी टैलेंट है इस बंदे में। और वहीं पे फिर आप लोगों के लिए कुछ ऐसे प्यारे प्यारे से वर्ड यूज होते हैं कि आप तो बहुत इंटेलिजेंट हो, बहुत बुद्धिजीवी हो, यानी कि आपके अंदर वो नॉलेज है जो कि अदर पब्लिक के पास नहीं है। आप इस यहाँ पे बैठे हो इनके पास नहीं, आपके पास ही नहीं, आप सबसे अलग हो।
और जब हमारे पास थोड़ा बहुत ज्ञान आने लगता है ना, तो हम कहते हैं कि हाँ, हम खुद को नहीं कहते हम बहुत बुद्धिजीवी हैं, ये तो कभी नहीं कह सकते कोई भी, लेकिन हाँ दूसरों के मुंह से हमें ज़रूर सुनने को मिल जाता है कि यार वो तो बहुत बुद्धिजीवी है, बहुत टैलेंट है। और आजकल बुद्धिजीवी तो हो गया एक नॉर्मल हिंदी वर्ड है, लेकिन ऐसे बोलते हैं ना बहुत टैलेंट भरा उसमें कोट कोट के, तो यही सारी चीज़ें होती है। और बुद्धिजीवी या टैलेंट का मतलब सिर्फ पढ़ना ही नहीं होता। मैंने बताया ना कि किस तरीके से आप अपनी बातों को रख रहे हैं, किसी को अपना समझा रहे हैं, अपने थॉट्स को समझा पा रहे हैं, किस तरीके से आपका बोलने का तरीका है, आप किसी से बहुत रिस्पेक्ट से बात करते हो, बहुत ही रिस्पेक्ट देते हो उसे, मतलब ऐसा नहीं कि हाँ हम बोलते हैं ना अबे कहाँ जा रहे हैं, ऐसा ना बोल के हम बोलेंगे अरे भैया कहाँ जा रहे हो आप, तो काफ़ी रिस्पेक्टेड वर्ड हो जाएगा, मतलब उसे बहुत सुनने में लगेगा कि आ, उसमें क्या होता है कि सपोज मान लीजिए मम्मी को मम्मी बुलाते हैं, थोड़ा सा यहाँ पे समझिएगा कि बुद्धिजीवी का मतलब आप सिर्फ पढ़ने से मत लगाइएगा। हम मम्मी को मम्मी बुला रहे हैं तो मम्मी को हम कई तरीके से बुला सकते हैं। एक तो हम क्या बोल सकते हैं कि मेरे पापा की बीवी क्या कर रही हो, पापा की बीवी हमारी मम्मी है, तो हम कह सकते हैं कि आ, अच्छा सुनो मेरे पापा की बीवी, आप मुझे ये दो दो। क्या ये वर्ड आपको अच्छा लगा? बिल्कुल नहीं अच्छा लगा। कोई बोले बिल्कुल महान नालायक ये इंसान है, क्योंकि ऐसा वर्ड आप बोल रहे हो कि मेरे बब्बा की बहू दे दो हमको, मतलब कि आप क्या बोल रहे हो, मेरे बब्बा की बहू हमें खाना दे दो, ये भी वर्ड बिल्कुल ही घटिया है। दादी की बहू हमें खाना दे दो, ये भी वर्ड बहुत ही घटिया है। आप बोल रहे हो मम्मी को ही बुला रहे हो, रिश्ता आपका माँ का ही लगेगा। आप रीजनिंग में भी पढ़ते हो कि वो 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 दुनिया भर का जो भी रहता, आप रिलेशनशिप में रीजनिंग पढ़े होंगे, वहाँ ऐसे कुछ ऐसे ही बढ़ रहे थे, ठीक है। तो वहाँ से और आप बोल रहे हो कि मेरे भैया की मम्मी हमें दे दो, ये भी गंदा है। डायरेक्ट आप बोल रहे हो कि मम्मी हमें खाना दे दो, तो बहुत प्यारा ये लगेगा। क्यों? बहुत रिस्पेक्ट वाला ये वर्ड होगा। है बुलाना सबका मतलब एक ही है कि माँ को ही बुला रहे हैं, लेकिन कहने का जो हमारा तरीका वो काफ़ी अलग था। कोई इंसान होता है किसी से बिना गाली के बात ही नहीं करता है, कोई इंसान होता है किसी से बहुत ही नॉर्मली बहुत ही रिस्पेक्ट से बात करता है, तो उसके बात करने का तरीका, बोलने का, उठने का, बैठने का, यानी कि सारी चीज़ें ना हमारी काफ़ी बेटर होती हैं, जो लोगों को अच्छी लगती हैं, लोग उसे पसंद करते हैं। और ये एक एक सिंसियर इंसान के अंदर ही हो सकती है। अब ऐसा नहीं कि हमने कह दिया, सपोज कोई बिल्कुल भी पढ़ा लिखा नहीं है ना, और कोई भी प्रॉब्लम्स आती है बहुत ही ईजीली वो सॉल्व कर लेता, हम उसे भी कहेंगे कि यार ये बंदे में बहुत टैलेंट है, बहुत बुद्धिजीवी ये इंसान है। बुद्धि सिर्फ पढ़ने से इसका मतलब नहीं निकलता है। तो I hope कि आप समझ चुके होंगे कि बुद्धिजीवी आप भी होंगे।
ऐसा नहीं कि आप में कोई कमी है, बुद्धिजीवी और भी होंगे। तो सिर्फ बुद्धिजीवी का मतलब आप ये मत निकालिएगा कि अलग-अलग संधि विच्छेद कर लो ना, जीव मतलब आप प्राणी हो एक, बुद्धि का मतलब ठीक है आपके पास जो भी आ, आपके पास ज्ञान हो, आप नॉलेज हो, तो यहाँ पे नॉलेज का मतलब कि बुकिश हो आप, ज्ञान का मतलब कि आपके पास सब कुछ है, वो चीज़ें सारी चीज़ें हैं जो मैंने अभी बताया, किसी से कैसे बात करनी है, कहीं पे जाके कैसे बोलना है, कोई हमारे घर पे आ रहा है उसे कैसे रिस्पेक्ट देनी है, अपनी बात को किसी को कैसे समझाना है, बच्चों से किस तरीके से हमें ट्रीट करना है, वो सारी चीज़ें हमारे अंदर जब आती हैं, सारी जो हमें कोई भी हमारे यहाँ आ रहा, कोई भी प्रॉब्लम्स आ रही है, उसका कैसे हमें बिल्कुल एकदम से क्विक डिसीजन लेना, हमें कैसे हम कितना कुछ कर पाते हैं, वो सारी चीज़ें हमारी बुद्धिमत्ता को दर्शाती हैं। सिर्फ ये नहीं कि हमने किताब के चार अक्षर पढ़े और कह दिया हम बहुत बुद्धिजीवी हैं, तो आप आपसे मूर्ख कोई होगा ही नहीं। यदि आप ऐसा बोल रहे हैं किताब की हमने पढ़ ली है, किताब बहुत ज़्यादा पढ़ी है और हमारे पास संस्कार नाम की चीज़ नहीं है, यानी कि हम किसी की रिस्पेक्ट करना जानते नहीं क्योंकि हमने बहुत ज़्यादा पढ़ लिया और हम कहें बहुत बुद्धिजीवी ना, इतनी गालियाँ मिलेंगी आपको, बगल वाले देंगे, आपके मुंह पे ना देना तो बाहर जाके देंगे, यार काहे का बुद्धिजीवी, किसी से बोलना नहीं आ रहा इसको, <laughs> किसी को रिस्पेक्ट देना नहीं आ रहा, बोल रहा हम बहुत बुद्धिजीवी हैं, तो ऐसा नहीं होता है। सो आई होप कि अब आप बुद्धिजीवी का मतलब समझ चुके होंगे कि क्या है। और मैं आपको कहती हूँ कि आप भी बहुत बुद्धिजीवी हैं। किसी को बहुत अच्छे तरीके से सुनना भी ना एक हमारी बुद्धिजीविता ही है। कुछ लोग होते ना, मान लीजिए मैं बोल रही हूँ, हम दो बैठे हैं, अब मैं बोल रही हूँ और वहाँ पे अब आपकी हैबिट है कि आप बोलने ही नहीं दे रहे हो, आप लगे हो, मेरी बात पूरी सुने नहीं हो आप। मैंने कहा दल बदल, आपने सुने नहीं, बिल्कुल कूद पड़े दल बदल ऐसा वैसा दुनिया भरे काफ़ी बता दिए मुझे। अब वहाँ पे ना तो आपकी बात में कोई दम है, ना तो आपकी बात में कोई तर्क है, दस डाउट लेके आप आ गए। आप सारी बातों को पहले क्लियरिटी सुने, उसके बाद आप बोले कि इसमें अब क्या सुधार करने लायक था या क्या था, क्या सही था, क्या गलत है। ये भी एक हमारी बुद्धिजीविता ही है। फिर हम बाद में बोलते हैं ना, मान लीजिए कि आपने ऐसा हमारे साथ ट्रीट किया, हम बोलते जा रहे हैं और आप हमारी बातों को कट करते जा रहे हैं, आके बोलेंगे मतलब महानालायक इंसान था, ऐसा इंसान तो हमने देखा ही नहीं आज तक पृथ्वी में, जिस तरीके से आज उस इंसान के पास हम फंस गए थे। हम फिर ये बोलेंगे ना फंस गए थे आज गलती से यार, मतलब क्या था कि कोई बात सुननी नहीं, कोई बात समझनी नहीं, जबकि हमारा फाइनल कंक्लूजन वही था जो आप के इतने सारे क्वेश्चंस उठ गए। तो बुद्धिजीविता ये भी है कि आप इतने सिंसियरली हमें सुन रहे हो, ये भी एक बहुत बड़ी बुद्धिजीविता है। और यहाँ पे कोई भी कह सकता है कि आप में बहुत ज़्यादा ये बुद्धिजीविता है, सिंसियरिटी है, आप में टैलेंट है कि आप UPSC की प्रिपरेशन कर रहे हो।
आप में टैलेंट है कि आप छोटों की रिस्पेक्ट करना जानते हो, छोटों को प्यार करना जानते हो, जानवरों को मारना नहीं जानते हो। ये सारी चीज़ें हमारे अंदर होनी चाहिए। हम इस दुनिया में रह रहे हैं ना, तो सिर्फ हम कहें कि एक ही चीज़ ज़रूरी है, बिल्कुल भी नहीं। मैं तो इसके बहुत ही खिलाफ हूँ कि हमें सिर्फ एक ही चीज़ चाहिए। ये हमें इस दुनिया में सब कुछ चाहिए, हम सबके साथ रहना है और सबके साथ रहना है तो जो अब ऐसा नहीं कि हम चाहते हैं कि हर जगह पे बहुत अच्छा हो और कोई उस तरीके से नहीं कर सकता, हम उसको टॉर्चर करें। आप एथिक्स में पढ़ेंगे ये सारी चीज़ें बहुत अच्छे से, उसमें अभिव्यक्ति वगैरह के बारे में दिया हुआ है, एटीट्यूड वगैरह जो भी है हमारा, वहाँ पे आप पढ़ेंगे ना, इतना आप एथिक्स अभी आप लोग पढ़िए तो आपको समझ में आएगा। कभी-कभी पढ़ा करिए, एथिक्स हमारे चैप्टर का है, मतलब हमारे सिलेबस का है, उसको आप लोग पढ़िए, बहुत ही अच्छा वो पूरा जो भी एथिक्स UPSC में मेंशन किया गया है ना, बहुत प्यारा है। उसमें सारी चीज़ें आपको समझाई गई कि आप एडमिनिस्ट्रेटिव किस तरीके से आपको ट्रीट करनी है, सारी चीज़ें किस तरीके से चलना है, हमारे जीवन में क्या-क्या होनी चाहिए। हमें कठोर लचीला, कठोर भी होना चाहिए, लचीला भी होना चाहिए, मृदुभाषी भी होना चाहिए। कभी-कभी हमें कुछ अलग तरीके से भी बोलना पड़ता है, किस तरीके से हमें चलना चाहिए समाज में, वो चीज़ें हमें समझाई जाती हैं, तो आपको और भी क्लियरिटी आती जाएगी। तो इसलिए अब ऐसा तो नहीं है कि 24 घंटे में आप सिर्फ मेरा वीडियो देख लिए काम ख़त्म, और यदि ऐसा कर रहे हैं ना, बहुत गलत कर रहे हैं आप। हाँ, UPSC हम कर रहे हैं तो वीडियो सिर्फ एक ही घंटे चलता है, उसके बाद बहुत आपके 23 घंटे बचते हैं, और इन 23 घंटों में से आप 10 से 12 घंटे तो एटलीस्ट आप UPSC के लिए निकालिए ही, ये मेरा सजेशन है। क्योंकि मेरे हिसाब से अब आप में इतनी कैपेसिटी आ जानी चाहिए कि आप लोग 10 से 12 घंटे बैठ के पढ़ सकते हो, यदि रियल में निकालनी है। प्लीज़ मेरी बातों को बुरा मत मानिएगा, लेकिन UPSC की यही डिमांड है और आपको ये करना ही पड़ेगा। और साथ-साथ हमें घर परिवार किसी को छोड़ना नहीं है, ये थोड़ा सा हमें त्याग करना पड़ता है। करेंगे, सोना बाबू को छोड़ेंगे, लेकिन और किसी को नहीं छोड़ना है। मतलब छोड़ने का मतलब है कि आप बिल्कुल ही मत छोड़ दो, बस हाँ थोड़ा टाइम कम करो, आप इधर लगाओ, बुक में ध्यान दो, बेटर है हमारे लिए। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, एंड आई होप कि आपकी बुद्धिजीविता हाँ, बनी रहे और हमेशा आप लोग मुस्कुराते रहें।